सभी चीजों में एक मुणफली मैं मुणफली के बारे में विशेश रूप से उच्साहित हूँ क्यूंकि मेरे जीवन में एक दौर था जब मैंने सिर्फ मुणफली और केले पर जीवन बिताया, बस इतना ही क्योंकि इसमें वो सब कुछ है जो आपको चाहिए बस भिगोई हुई मुंगफली बस इतनी मुंगफली रात भर भिगो कर और एक केला मेरा पूरा दिन निकल जाता था और पूरी तरह से सक्रिय ज्यादा तर लोगों की कलपना से भी ज्यादा सक्रिय इसमें आपका जीवन चलाने के लिए सब कुछ है ये अपने आप में एक संपूर्ण भोजन है अगर आप इसे 6-8 घंटे तक भिगोते हैं तो पित निकल जाता है आप पित जानते हैं एलोपेथिक डॉक्टर इस पर ध्यान नहीं देते लेकिन आयरुवेद इसी पर आधारित है उश्न शीत और पित इससे पित निकल जाता है और इस भीगी हुई मुंखफली को अच्छी तरह चबा कर खाना बस ये पक्का करें कि ये जनेटिक इंजिनियरिंग की हुई बकवास नहीं है एक चीज ये है कि शायद इसमें जनेटिक बदलाव किये गए हूँ अब वो ये नहीं लिखते कि किसमें बदलाव किया गया है और किसमें नहीं एक और चीज ये है कि आप इस हद तक फर्टिलाइजर और कीटना शक डाल रहे हैं कि मुंख़ली अब मुंख़ली नहीं रही बस ये पक्का करें कि वो और्गैनिक मुंख़ली हो अगर आप नाश्ता बनाना चाहते हैं आप एक रेसिपी चाहते हैं तो मुठी भर मुंख़ली लीजिए उसे 6-8 घंटे तक पानी में भिगोईए इसे मिक्सर में डालिए अगर आप कोई फल डालना चाहते हैं तो एक केला या आप जो चाहें वो डालें केला उसमें अच्छा लगता है आप कोई दूसरा फल भी डाल सकते हैं अगर आप चाहें तो थोड़ा शेहद भी डालें दो मिनट शांदार नाश्ता तयार इसे बनाने में केवल दो मिनट लगते हैं अगर आप इसे थोड़ा पतला चाहते हैं तो इसमें थोड़ा और पानी डालिए और बस इसे पी लीजिए आप इसे दलिया जैसा चाहते हैं तो इसे गाड़ा बनाईए और इसे खा लीजिए आप देखेंगे कि ये आपको आसानी से 4-5 घंटे तक और जा देगा और ये बहुत पॉश्टिक है कि पॉश्टिक है झाल झाल झाल